दोस्तों, भारत का जीनियस मूव अब सफल होता हुआ दिख रहा है। भारत Russia से तेल खरीद रहा है, ये तो आप सब जानते ही हैं। ये तेल भारत Russia से डिस्काउंट पर खरीदता है, यानी कि सस्ता पड़ता है। दूसरी बात दोस्तों, ये जो तेल है इसमें डॉलर में पेमेंट नहीं करना हो रहा। अब अगर आप देखें तो इसका पेमेंट भारत rupees में कर रहा है और वो rupees Russia में ना जाके भारत में ही रह रहा है। भारत में रह के वो rupees भारत के ही infrastructure में इन्वेस्ट हो रहा है, वही rupees भारत की कंपनीज में इन्वेस्ट हो रहा है, वही rupees भारत की जो Russia को एक्सपोर्ट्स हैं उसको भी वृद्धि करने के लिए इस्तेमाल हो रहा है। यानी कि इंडिया Russia से तेल भी खरीद रहा है और उन्हीं के पैसों से manufacturing और एक्सपोर्ट्स को भी बढ़ावा दे रहा है। आपको याद होगा दोस्तों, एक साल पहले की बात है जब Russia के फॉरेन मिनिस्टर सर्गेई लावरोव ने कहा था कि हमारे तो बिलियंस ऑफ rupees इंडिया में पड़े हुए हैं, कुछ यूज नहीं हो रहा। अब यहाँ पे देखिए आज का ये क्या न्यूज है, रादर कल का आया हुआ न्यूज है। क्या आया है? Russia ने इंडियन rupees का जो एक्यूमुलेशन था वो पूरा इशू टैकल हो चुका है और भारत में इन्वेस्ट हो चुका है, क्योंकि इंडिया से अच्छा इन्वेस्टमेंट मार्केट कोई भी नहीं है। दोस्तों यहाँ पे इसको मैं जीनियस मूव इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अभी की जो जियोपॉलिटिक्स है उसमें इंडिया जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं इस पूरे इक्वेशन में, वेस्ट है, Russia है, इंडिया है, तीनों खुश हैं, तीनों के लिए विन विन सिचुएशन है। Russia की अगर आप बात करें तो इंडिया उससे तेल खरीद रहा है, कहीं ना कहीं वो जो तेल पंप कर रहा है उसको उसका मूल मिल रहा है, वो उसकी इकोनॉमी चल पा रही है, इंडस्ट्री चल पा रही है। Russia बिल्कुल खुश है। यूएस भी खुश है क्योंकि इंडिया ये तेल Russia से ले रहा है, ना कि सऊदी से, इराक से और अन्य जो मेजर ऑयल सप्लायर्स हैं उनके ऊपर लोड नहीं बढ़ रहा है। तो इस वजह से पेट्रोल की कीमत भी सातवें आसमान पर नहीं पहुंच रही है। दूसरे तरफ इंडिया जो पेमेंट कर रहा है वो rupees में कर रहा है। rupees में करने की वजह से अगर आप देखें तो Russia उसको वेपन्स खरीदने के लिए यूज नहीं कर रहा, तो इससे भी कहीं ना कहीं यूएस और वेस्ट बड़ा खुश है। अभी ukraine की ही बात कर लीजिए, उन्होंने भी कहा था हमें कोई आपत्ति नहीं है इंडिया यदि Russia से तेल खरीदे तो। वैसे ही यूएस ने भी अभी कहा था कि आप Russia से तेल खरीदते रहिए, आप अगर तेल खरीदते हैं Russia से तो आप दुनिया पे मेहरबानी करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे इस प्रकार का जीनियस मूव हुआ है कि ये पेट्रो रुपी रिसाइकलिंग बन चुका है। जो petrodollar रिसाइकलिंग यूएस के दौर में होता था, कुछ वैसा ही पेट्रो रुपी रिसाइकलिंग हमें होता हुआ दिख रहा है। petrorupees कुछ बनता हुआ दिख रहा है। क्या है ये कहानी, आज के वीडियो में इसी पर चर्चा करेंगे। पर इससे पहले आगे बढ़े, आप लोगों से निवेदन है, हमें Bharat Samvad 11 हमारा सोशल मीडिया हैंडल है, हमें Instagram में, Twitter में, Facebook में, हर जगह फॉलो करें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, Bharat Samvad को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो न्यूज में क्या है? न्यूज में है दोस्तों, Russia ने कह दिया कि जो बिलियंस ऑफ rupees भारत में थे वो प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है, टैकल कर लिया है हमने, अब कोई खास पैसा हमारा इंडिया में जमा नहीं होता है, एक्यूमुलेट नहीं होता है, क्योंकि जो पैसा आ रहा है उसको हम निवेश कर रहे हैं, इंडिया के उभरते हुए स्टॉक मार्केट में निवेश कर रहे हैं, infrastructure स्कीम्स में हम उसे निवेश कर रहे हैं, और साथ ही साथ जो वेस्टर्न sanctions लगे थे जिस वजह से क्रूड ऑयल जो Russia से आ रहा था उसमें टेम्पररी डिप आया था, वो प्रॉब्लम भी उसने सॉल्व कर दिया है with respect to sovcomflot tankers, जिसको यूएस ने सैंक्शन लगाया था, वो प्रॉब्लम भी सॉल्व हो चुका है। दोस्तों जो billions of rupees special rupee vostro account में मौजूद थे वो कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो अब सॉल्व हो चुका है, अब पैसा जमा नहीं हो रहा है और इसमें कुछ नई चेंजेस आई हैं। Russia दोस्तों इन पैसों को इस्तेमाल कर रहा है। अगर आप देखें तो इनको वो स्टॉक मार्केट में निवेश करता है, स्पेशली कुछ कंपनीज को ढूंढ रहा है जो उसको बेनिफिशियल लग रहे हैं, उनमें भी निवेश कर रहा है। साथ ही साथ अगर आप देखें जो सरप्लस रुपी जो Russia के इन vostro अकाउंट्स में है उसको वो government securities जी सेक्स जो होती हैं उसको खरीद रहा है, जिसके द्वारा इंडियन गवर्नमेंट को वो उधार भी दे दे रहा है। तो इंडिया को बाहर के प्लेयर्स के पास भी नहीं जाना पड़ रहा उधार उठाने के लिए। रुपी बेस्ड इंडिया उधार उठा ले रहा है, डॉलर बेस्ड नहीं है, रुपी बेस्ड है। वैसे ही आप देखें तो infrastructure स्कीम्स जो भारत में लग रहे हैं, दुनिया भर के national highways, railways, bullet train से लेके अलग-अलग चीजें आ रही हैं, एयरपोर्ट्स आ रहे हैं, पोर्ट्स आ रहे हैं, रिवर पोर्ट्स आ रहे हैं, रिवर वाटरवेज आ रहे हैं, उन सब में भी जो खर्चा है वो भी इन्हीं rupees से हो रहा है। इसके सिवा दोस्तों जो rupees एक्यूमुलेटेड थे सब यूज हो चुके हैं। दोनों ही साइड अगर आप देखें तो आज के टाइम में अपना ट्रेड rupees में कर रहे हैं। कुछ ट्रेड यूएई दिरहम्स में होता है, लेकिन अधिकतम ट्रेड अगर आप देखें तो वो rupees में हो रहा है। दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखें तो इसके द्वारा जो Russia पेट्रोल खरीद के जो हम उससे खरीदते हैं, जो rupees बचता है वो इंडियन इकोनॉमी में इंजेक्ट हो रहा है। इतना ही नहीं, आप देखें तो इंडिया की manufacturing को भी बढ़ावा दिया जा रहा है। जैसे कि आप अगर देखें तो अभी रिसेंटली Russia के पास सरप्लस rupees था, तो Russia ने इंडो रशियन जॉइंट वेंचर जो A K two zero three assault rifle UP में बना रहा है उसमें पैसा निवेश किया। वैसे ही आप देखें तो pharma सेक्टर जो कि Russia में 45 बिलियन डॉलर मार्केट है, उसमें भी कुछ Russia निवेश कर रहा है। इंडियन pharma कंपनी तेजी से Russia में अपना सामान एक्सपोर्ट करना शुरू कर रही हैं। आप देख लीजिए इंडिया ने जर्मनी को रिप्लेस कर दिया है, Russia का टॉप मेडिसिन सप्लायर इंडिया बन के उभरा है। और इतना ही नहीं है, क्योंकि इंडियन pharma अब Russia जाने लगा है तो अब इंडियन pharma सेक्टर Russia में निवेश भी करने लगा है। और निवेश करना बड़ा आसान हो गया है, क्योंकि surplus rupees already special vostro accounts में इंडिया में मौजूद है। तो ये pharma कंपनीज को बस यही रुपी अपना लेके जाना है, इस अकाउंट में डालना है और वहां पे वो रूबल में कन्वर्ट हो जा रहा है, जिसको जाके वो Russia में इन्वेस्ट कर दे रहे हैं। और इसी वजह से सेफकॉन लाइफ साइंसेज जो आगरा की है, उसने अगर आप देखें तो 120 मिलियन डॉलर का इन्वेस्ट करने का मनमास्क में प्लान अनवील किया है, जिसके द्वारा वो दवाई बनाएगा कैंसर के लिए, oncology, hormonal medicine, general medicine, HIV के लिए मेडिसिन। इतना ही नहीं, एपीआई प्रोडक्शन भी Russia में वो करेंगे। वैसे ही इंडियन कंपनी जैसे ट्राइडेंट लाइफलाइन है, सूरत की कंपनी है, ये 20 मिलियन डॉलर साखलिन में इन्वेस्ट कर रही है। कैडिला फार्मास्यूटिकल 100 मिलियन डॉलर इन्वेस्ट कर रही है Russia में इंजेक्शन manufacturing साइट्स, उसके लिए उसने निवेश किया है। तो इसके साथ अगर आप देखें तो pharma इंडस्ट्री बहुत जोर शोर से आगे बढ़ रही है। इंडिया में जो pharma बन रहा है वो तो Russia जा ही रहा है, इसके सिवा वो Russia को एक फुल टाइम मार्केट की तरह अब इस्तेमाल करना शुरू कर रहे हैं, जिसके द्वारा वो वहीं पर अब निवेश भी कर रहे हैं। दोस्तों इतना ही नहीं, डिफेंस डील्स में भी ये यूज हो रहा है। रशियन साइड को आपको याद होगा कि हमें एस फोर हंड्रेड देना है, पांच सिस्टम्स देने थे, उसमें से तीन आ गए, लेकिन अभी भी अगर आप देखें तो दो बकाया हैं। तो वो जो दो बकाया है उसके लिए पेमेंट इशू हो रही थी, तो जो सरप्लस रुपी जमा था उसको भी इस्तेमाल कर लिया इन S four hundred defence deal के लिए। तो यही सरप्लस rupees से ये ट्रेड भी फैसिलिटेट हो जा रहा है, यानी इंडिया को डॉलर नहीं देना पड़ रहा, Russia को और कोई करेंसी नहीं देनी पड़ रही, बस और बस अपना ही रुपी वो इस्तेमाल कर रहा है और ये सारे डिफेंस डील भी हो रहे हैं। दोस्तों ट्रेड डाइवर्सिफिकेशन भी हो रहा है, क्योंकि अब डायरेक्ट लोकल करेंसी में ट्रेड हो रहा है, तो इंडिया का जो ट्रेड है अब वो डाइवर्सिफाई कर रहा है। इंडिया अगर आप देखें तो 55 बिलियन डॉलर का इंपोर्ट किया था Russia से, जिसमें पेट्रोलियम अकेला 46 बिलियन था। इसके सिवा इंडिया ने अब धीरे धीरे डाइवर्सिफाई करना स्टार्ट किया है। अब इंडिया Russia से कोल ले रहा है जो साढ़े तीन बिलियन डॉलर का पिछले साल आया है। फर्टिलाइजर करीबन दो बिलियन डॉलर का आया है। वेजिटेबल ऑयल एक बिलियन डॉलर का आया है। और इसके साथ अगर आप देखें तो अभी भी इंडिया का ट्रेड डेफिसिट करीबन बावन बिलियन डॉलर का है। लेकिन बेस्ट बात क्या है दोस्तों कि ये सभी का सभी rupees में जो स्पेशल रुपी vostro account है, भारत में 36 स्पेशल रुपी vostro account है Russia का, और उसी में ये सारा का सारा पैसा अलग अलग जगह पे जमा है। दोस्तों कितना पैसा जमा है, तो जो ऑफिशियल्स ने ये न्यूज बताया है उनका कहना है कि देखिए ये तो हम बता नहीं सकते कितना पैसा अलग अलग अकाउंट में है, लेकिन इतना जानिए कि जो ट्रेड डील हो रहा है अब वो स्पेशल रुपी vostro account के माध्यम से हो रहा है। कितना पैसा है वो हमसे मत पूछिए। बाकी उन्होंने कहा जो फंड्स है vostro account में वो हर तरीके से अब इस्तेमाल हो रहे हैं, ट्रेड के लिए तो हो ही रहे हैं, इसके सिवा इन्वेस्टमेंट्स के लिए भी हो रहे हैं। तो Russia अब मेजर इन्वेस्टमेंट इंडिया में करना शुरू कर रहा है। तो इसके साथ जो ग्रोइंग इंडिया है वो अगर आप देखें तो Russia के लिए भी अपने सेफ पैसों को वो पार्क कर पा रहा है, इंडिया भी ग्रो कर रहा है, उसके भी पैसे, उसको भी फायदा हो रहा है। इसके सिवा अगर आप देखें तो ये government securities से लेके अलग-अलग प्रोजेक्ट्स में इसको वो निवेश कर रहे हैं। दोस्तों यहाँ पे सवाल उठता है फ्यूचर में क्या होगा। देखिए एक बात तो क्लियर है, यूएस ने भी इंडिया को कहा है कि आप ट्रेड कंटिन्यू कीजिए। यहां पे दोस्तों Russia के जो sovcomflot टैंकर्स थे उसको यूएस ट्रेजरी डिपार्टमेंट ने उस पर सैंक्शन लगाया था, कुछ इश्यूज आइडेंटिफाई किए थे। रशियन साइड का कहना है वो इश्यूज अब हमने ध्यान रख लिया है, अब इसका वेस्ट से sovcomflot का कुछ लेना देना ही नहीं है, जो इंश्योरेंस है वो Russia ही दे देगा, वेस्टर्न फर्म्स पे कोई निर्भरता नहीं है तो sovcomflot से, इसलिए अब वापस से russian oil भारत आना शुरू हो चुका है। अब यहां पे कुछ लोग कहेंगे कि मार्च में तो 30% इंडिया का ऑयल Russia से आया, अप्रैल में 40% हो गया, ये फ्लक्चुएट क्यों करता है ऐसे? तो इस पे वो ऑफिशियल्स ने यही कहा कि देखिए इंडिया सेफ प्ले करता है, डोमेस्टिक रिफाइनर्स जो हैं वो क्रूड ऑयल दुनिया भर से खरीद रहे हैं, किसी एक देश पे वो बड़ी निर्भरता नहीं बढ़ाना चाह रहे। इस वजह से अगर आप देखें तो अलग-अलग जगहों से खरीदते हैं, कमर्शियल बेसिस पे कभी कोई डिस्काउंट अगर ऑफर करता है तो वहां से लेते हैं, तो कमर्शियल बेनिफिट देखते हैं और साथ ही साथ इकोनॉमिकल रेट पे मिले, सप्लाई लाइन हमेशा के लिए इंश्योर हो, इन सबको ध्यान रख के ये डील किया जाता है। इसलिए आप थोड़ा 19-20 फ्लक्चुएशन देखते रहेंगे। दोस्तों इन शॉर्ट अगर आप देखें तो इंडिया का ये जीनियस मूव रहा, क्योंकि इंडिया Russia से तेल खरीद रहा है, बदले में इंडिया उसको रुपी दे रहा है, लेकिन ये रुपी डॉलर में कन्वर्ट होके या रूबल में कन्वर्ट होके Russia नहीं जा रहा, ये रुपी एक बैंक में जमा है। ये बैंक अगर आप देखें तो भारत में ही है और ये बैंक में जो पैसा जमा है Russia उसको वापस इंडिया में ही निवेश कर रहा है। यानी इंडिया Russia से तेल तो लेता है, जो पैसे देता है वो इंडिया में ही निवेश हो जाते हैं। तो ये जीनियस मूव नहीं है तो क्या है? यही था, यूएस भी यही करता था, जिसको petrodollar रिसाइकलिंग कहते थे, जिसमें दुनिया भर से जो तेल ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज थे वो डॉलर में पैसा लेते थे और वही डॉलर यूएस में जाके उसकी government securities में, नैस्डैक, जितने भी स्टॉक मार्केट है यूएस के, उसमें टॉप कंपनीज में जाके निवेश करते थे। पैसा 21 दिन में तो डबल नहीं, लेकिन कुछ दिन में डबल की उम्मीद लगा के पैसा वहां लगाया जाता था। तो कुछ वैसा ही Russia भारत में कर रहा है। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी, लाइक जरूर करें, आप हमें Instagram में फॉलो करें, ये हमारा हैंडल है। इसके सिवा इस प्रकार के वीडियोस के लिए Bharat Samvad को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। इसी प्रकार के इन डेप्थ एनालिसिस आपको बस यहीं मिलता है, तो मेक श्योर आप सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन दबा रहे हैं। और एक वीडियो आ रहा होगा, इसको अवश्य देखिएगा, काफी कुछ जानने सीखने समझने आपको मिलेगा।